इसमें ना किसी थर्ड पार्टरी एप्लिकेशन की जरूरत पड़ेगी ना फिर गुगल प्लेश्टोर की आप सीधे बेप साइड में जाके इंस्टाग्राम डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों इसके लिए हमको एक ब्राउजर की जरूरत पड़ती है हमारे पास गूगल ख्रोम है आप किसी भी प्राउजर पर सर्च कर सकते हैं गूगल ख्रोम में जाने के बाद यहां टाइप करना है इंस्टाग्राम दोस्तों मेंनिंग सभी से टाइप करेंगे क्योंकि एक BAMT yenECKER अगर गलत होगा तो इंस्टारा्म का better website ओपन नहीं होगा हम इसपर वाली लिंग इंस्टाराम का उपर वाली लिंगessä क्लिक करेंगे जो कि इंस्टाराम का आफिसल वेबसाइट है हमें इसपर क्लिक करना है इसपर क्लिक करने के बाद हमको थोड़ा सा इस टाइप का इंटर पेज देखने को मिलेगा यह Instagram का पेज है इसको हम यहां से छोड़ कुछ नहीं करना है सिदह आपको आना है ऊपर राइट कॉर्णर की तरफ से राइट कॉर्णर पे एक इंस्टाल install instagram का option है उस पे click करेंगे उस पे click करने के बाद यहाँ एक option है install install पे click करेंगे install पे click करने के बाद हमको यह website close कर देना है नीचे यहाँ पे एक notification आया है कि आप आप instagram को taskbar में पीन करना चाहते हैं तो yes करें वरना no कर देजिए इसमें कोई दिक्कत नहीं है आप कुछ भी कर सकते हैं इसके बाद हम इसको close कर देंगे instagram की website को वह से close कर देंगे उसके बाद यह google chrome का भी website हम दोनों को close कर देंगे हमारा सारा काम हो चुका है close करने के बाद दोस्तों देखिए instagram इंस्टाल हो चुका है तो बिल्कुल इसी तरीके से instagram डाउनलोड होगा आप भी ट्राइ करिएगा तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा